हेलो दोस्तों, मैं सरोज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एकदम रबड़ीदार, एकदम क्रीमी सी firni की रेसिपी। आज इसे हम सिंपल तरीके से बनाएंगे, ना ही कोई मावा, ना ही मिल्क पाउडर, ना ही खोवा। इसे हम बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे, खाने में तो बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए आज की रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम चावल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने 80 ग्राम के आसपास चावल लिया है। एक आप मेजरमेंट बना लीजिए। यहाँ पर मैंने टोटली 1.5 लीटर दूध यूज़ किया है। तो 1.5 लीटर के दूध के हिसाब से मैंने 80 ग्राम या 85 ग्राम के आसपास चावल लिया है। आप चाहें तो घर का जो रेगुलर चम्मच होता है उसे आप 8 या 9 चम्मच ले सकते हैं, छोटा वाला चम्मच। अब इसको अच्छे से हम धो लेंगे। अगर आपने 1 लीटर दूध लिया है तो उसमें 50 ग्राम या 45 ग्राम चावल डालिए, उससे ज़्यादा नहीं। तो सबसे पहले हम चावल को धोएंगे। चावल को हमें ज़्यादा मसल के नहीं धोना है, हल्का सा धो लेंगे ताकि इसमें का जो कचरा है निकल जाए। थोड़ा सा पानी डाल इसको भिगो देंगे हम 20 से 25 मिनट के लिए। जैसे हमारा चावल भीग जाएगा इसको हम पानी से छान करके ग्राइंड करेंगे। ध्यान रहे हमें दरदरा ग्राइंड करना है। ग्राइंडिंग जार को रोक रोक के हम बीच में इसको ग्राइंड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर इसमें थोड़ा सा दूध डाल के ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन मैंने ऐसे ही किया है। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा बारीक नहीं हुआ है, दरदरा सा हमने इसे ग्राइंड किया है। तो इसी तरह का हमें चाहिए। इसे हमने ग्राइंड कर लिया। चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दूध। यहाँ पर मैंने टोटली 1.5 लीटर दूध लिया है। इसी दूध में से मैंने थोड़ा सा साइड में रखा है केसर भिगो के। 1.5 लीटर दूध में इसे मैंने निकाल के रखा है। अब दूध को अच्छे से हम उबाल आने देंगे। ये देखिए दूध में उबाल आ चुका है। अब इसे हम ऐसे ही पकाएंगे जब तक कि थोड़ी दूध की क्वांटिटी कम नहीं हो जाती। अब देख सकते हैं दूध की क्वांटिटी जो है पहले से थोड़ी सी कम हो चुकी है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो ये भी डाल देंगे अपना हम दरदरा पिसा हुआ चावल। अब ग्राइंडिंग में थोड़ा सा दूध डालकर हम धो करके चावल को गिरा लेंगे। अब उसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे ताकि चावल में गुठलियाँ या लम्स ना बने। ये तुरंत ही चावल जो है जमने लगते हैं, लम्स बन जाते हैं। तो आप इसे लगातार चलाते हुए पकाइए जब तक कि हमारी चावल अच्छे से पक नहीं जाती। तो ये देखिए तो चावल यहाँ पे लमसम 50% के आसपास पक चुका है। तो ये भी डाल के अपना कटा हुआ ड्राई फ्रूट, काजू और बादाम। साथ ही मैंने लिया है यहाँ पे केसर वाला दूध जो मैंने पहले ही भिगो के रखा था, उसी 1.5 लीटर से निकाल के रखा था। तो केसर को मैंने आधे घंटे पहले भिगो के रखा था, तो यहीं पे डाल देंगे। आप चाहें तो बिना केसर के बना सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इससे इसका जो टेस्ट है बढ़ जाता है और कलर भी अच्छा आ जाता है। तो है तो ज़रूर डालें। अगर आपको इलायची पाउडर का फ्लेवर अच्छा लगता हो तो यहीं पे एक चम्मच डाल सकते हैं, तो आपके ऊपर है, आप डालिए या स्किप कर सकते हैं। इसे 2 से 3 मिनट और पकाएंगे लगातार चलाते हुए। ये देखिए हमारे यहाँ पे रबड़ीदार firni बन के लमसम तैयार ही हो चुकी है। तो ये भी डाल देंगे हम चीनी। तो यहाँ मैंने आधा कप चीनी लिया है, या अपने मीठे के हिसाब से ले सकते हैं, या आप कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको मीठा पसंद हो। अब चीनी डालकर 2 से 3 मिनट और पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं।
ये देखिए हमारे यहाँ पे एकदम रबड़ीदार और बहुत ही क्रीमी phirni बन के तैयार है। ये ठंडी होगी तो और गाढ़ी होगी, तो इसे हमें और ज़्यादा नहीं पकाना है। जितनी ही ये ठंडी होगी उतनी ही गाढ़ी होती जाएगी। तब आप इसे सर्व करें। ये देखिए हमारी phirni बन के तैयार है। अगर आप इसे ठंडा ठंडा खाएंगे तो और बेहद ही टेस्टी लगता है, तो आपके ऊपर है। आप देख सकते हैं कि पहले से phirni थोड़ी सी गाढ़ी हो चुकी है, तो इसे हम सर्व कर लेंगे। थोड़े से इसको हम ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। मैंने पिस्ता डाला है। तो हमारे यहाँ पे बहुत ही रबड़ीदार एकदम क्रीमी phirni बनके तैयार है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो Like करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटी के बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं कोशिश करूँगी Share करने के लिए। तो मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।